समझ्टी को बारिगी से समझना है तो उसको वेश्टी में लाना पड़ेगा एक-एक वेक्ति को समझते ही आप समुग को समझ पाएगे इसलिए उन्होंने उसमें विभाग कर दिया ये तो खाली विभाग करने के लिए अभी दो सूत्र उसी के लिए आएगे बोले कि मुख्य रूप से नव प्रगार के विभाग यहां कर सकते ये योगियों में जो सादन करने वाले हैं नव प्रगार के होते कैसे मृदू मध्य आदिमात्र उबाया जो मृदू बायवाले हैं मध्यो बायवाले हैं आदिमात्र उबायवाले टीक है यह सब भार्ष में है और उसमें भी जो है काईसा होता है मुरूडूपायः, मध्दूपायः, अधिमात्रोपायः इती तत्र मुरूदूबायो भी तृविधा मुरूदूबायः में भी तीन विभाग होगा कैसे मृदु सम्वेगा, मध्य सम्वेगा, तीवर सम्वेगा ये सम्वेग मतलम उसके करने की तीवरदा त्वरिद गेदी से सम्वेग प्रकार से जो करता है वो सम्वेग है सम्वेग उसको अभ्यास का भी खूब बल है और वाईराग्या का भी बल है यह दोनों बेल्क के आधार पर वो बहुत तेजी से करता है यही संवेग है जितने तेजी से करता है उसका नाम संवेग है तो यह एक दिन हमने बीच में बोला था कि आप पूरे अपने एक दिन का जीवन को तुरना करके देखिए कितने आप साधन कर रहे हैं कितने बाखे का कि तो जितना किया है उतनए आपके है तो देखने पर पता चलेगा तो मृदु संवेग है है मृदु से ज़्यादा नीचे आगे है वो तो और विभाग किया हुए किट्धु मृदु संवेग बहुत कमज़ोर है हम करते हैं ऐसा बोल रहा हैं कि कि तू करते घूछ में बाकी दूसरे चीज करते हैं जितने लगाव से हम दूसरे चीज़ों में लगे हुए हैं आज ये मोबेल जो है न बड़ा ऐसा क्या है भगवान का पता नहीं बहुत सारे उभयोगदा भी है उसमें इसलिए लोग उसको छोड़ते ने किन्दू हमने देखा संदों को भी स समय बरबाद करो ये कुछ तो उसमें सोचो भाई जितको ठीक है आप बात करना है बात करलो जो करना है करो आगे पीज़े जो बयोगी बात को है उतने उपववगदा को समझो ये निए खाली खेल उसमें क्या-क्या कलागारी वो कलागारियों को समझने की बहुत बड़ी ठीक है आपको उस कलागारी को जरूर समझना चाहिए यदि आप कोई मोबैल बेजने के लिए दुकान खोलना चाहते हैं एक को मैंने ऐसे सिदा गए दिया आप साधा गया समया से आपको मोबैलों के बारे में दुनिया में कितने मोबैल होता है इसके बारे में जानकारी तब चाहिए थी यदि आपको आगे मोबैल का दुकान खोलना है या इसका कोई एजनसी करना है या कोई व्याबार करना है कारे के लिए हम तयार है हमें आगे क्या कारे करना चाहिए इसको ध्यान में ठीक है उसी की गलती वो गलत चीस नहीं है गलती आपके उपर है उसके उपयोगता जितना है उतना उपयोगता हो बागी समय उसको चुप रहे हैं तो यह आपको उसमें और काम करना हो तब उसको सी देखें हब उसकी बहुत बवड़ी मभिम मा समझते हैं कि हम तो यह जांता ओधर कर Rudy आप तो उसकें लिए लाइग है यह स्कुर करना है तो मन आपको दूसरे लगा लगा दिया शारे बुझ्जी के को आप दूसरे लगा लगा दिया जो कुछ तोड़ा एगाग्रता ध्यान बजन जब करके मिला है या मिल रहा है उसको आप कहें और बहार है इसलिए चित्तन अधी पहले कहा था उभयवाहिनी जोनु तरफ बहता है जहां बहाओ वहीं उभते जाता इसलिए यह थीवर संवे में पहले कि यह संवे को अलग-अलग कर पताया कि आपको अपने आप देखने के लिए कौन से संवे रहत एक इतना हिए उनका उद्देश द्वाकी विभाह करने को उद्देश नहीं इसलिए म्रदुसंवेग हल्भभ्य वेगarus थिव्रसंवेग हल्भभव वेख तधा मध कर रहे हूं तीव्रसंवेगानाम योगिनाम आसन्नहा सबसे जल्दी उनको ही होता है आसन्ना मन शीग्रतर सबसे निकट ब्रात होता है आसम्रतिनाम यहिए उनके अंदर थीवरसंवेगता, पूरी ताकत को मन की जो ताकत हैं उसको उसी में ही लगा दिया उसी को ही किया तो उसका पूरा फ़ल उनको निकटब प्राप्ट होता है अब इससे आप बागी आपने आप समझ लोगे। यदि आपको प्राप्त नहीं हो रहा है तो आपने पूरा लगा या नहीं। आप कुछ और-और करते रहे हैं अब इसमें नहीं लगा रहा है। तो इसको लगाने के लिए कहा लगाना ये जानकारी चाहिए पहले जानकारी ठीक प्राप्त करो उसके बाद जहां जैसा लगाना है वहां लगाओ और लगा करके आप देखो होता है कि नहीं होता है। लगाने पर होता है इसमें कोई समझे है यदि आप लगाने पर नहीं होता है यह समझेंगे तो शास्त्र पूरा विर्थ हो जाएगा शास्त्र जुट नहीं बोलता है आपको परिशान करने के लिए नहीं बोलता है ऐसा नहीं समझना शास्त्र कह दिया तो हमको करना पड़ रहा है यही नहीं आपको परिशान करके शास्त्र का कोई प्रयोजन नहीं है इसलिए शास्त्र कह रहा है कि यदि आप लगो तो जरूर होगा इसके लिए भूलने तीवरसंवेग आना आसन ने तो क्यों बोलना था तो दूसरे विशाई से जैसा आप हटा दो तो वो हो जाए आप बोलते हैं नहीं नहीं आम तो ये भी कर सकते हैं वो भी कर सकते हैं सामाधी भी लगा सकते हैं फिर हम खेल भी कर सकते हैं फिर क्या है सब कुछ आप कर सकते ऐसा बोलेंगे तो बिलकल जुट बोल रहा है वो नहीं कर सकता है जो सामानी व्यक्ति को बनाया वो सामानी व्यक्ति में तोड़ा बहुत तो एक दो नंबर का एरफेर हो सकता है अपने जीवन चरिया का इंसार। किंदू एक सीमित शक्ती ही दिया है आपको शारीरी ग्रूप से मानसी ग्रूप से उससे अधिक शक्ती नहीं दे सकती है क्योंगी वो देने पर आपका शरीर काम नहीं करेगा जितने शक्ती का जैसा जिस वायर में जितनी बिजली जाने चाहिए उससे अधिक बिजली को वहा को समय प्रकार से कराने के लिए उतने शक्ति उसमें प्रोड्यूस होती है और उतने ही वह आप काम में ला सकते इसी प्रकार मन में भी है मन में जितने शक्ति है वो निस्चित समय के लिए उतने ही शक्ति से आप काम ले सकते उसको 25 काम में नहीं लगा सकते यदि आप 25 काम मे विभादन कर देगा तो उतनी शक्ति से जो पत्तीस काम में जो सिध्धों ना उतना सिध्धों जाएगा पूरा होगा यह पहले समझना आए कि आम यह नहीं समझना है कि हमारे अंदर सब कर सकता है ऐसा नहीं होता है एक समय में यह की काम में आप लगातार करते रहेंगे और उसके संबंधित जिसको करेंगे, उसमें ही मन पूरा लगेगा, तो उसका पूरा फलूल आएगा, बहुत लोग ऐसा समझते हैं, हम सब कुछ कर सकते हैं, हमको कुछ नहीं होता है, बेरकुल मुर्खदा है, ऐसा हो नहीं सकता है, तो इसलिए तीवरसंवे कहने का ताथ पर य एक गम निकड होता है, उसी में भी और विभाग के लिए बोला, जो भाशिकार ने विभाग करके बताया, उसको जोड़ने के लिए भी भाग है। हम तो तीवरसंवेग है, फिर भी हो सकता है, तीवरसंवेग में भी कोई और विभाग हो, उन्होंने बला विभाग करने में क्या रखा है, और विभाग ले लो, तीवरसंवेग में और तीन विभातर, क्या है, मृदू तीवरसंवेग हा, शब्द प्रयोग अच्छा लग और मध्यतिवरसंवेग में मध्यमस्तर पर पहुंचा है और अधिमात्र तीवरसंवेग जो अधिमात्र तीवरसंवेग होगा उसको तो बहुत ही जल्दी प्राप्त है आप महात्माओं को जीवन देखिए, बहुत सारे महात्मा ऐसे हैं, जो उनके 30, 15, 40 साल होने के बाद अध्यात्म की जीवन में आया, फिर भी उन्होंने सब प्राप्त किया, तो जो प्राप्त किया, उसके लिए उन्होंने कैसे प्राप्त किया, जो किया उन्होंने तीवर सम्वेक से किया, और सब छोड़ करके किया, ऐसे बड़े-बड़े महात्माओं का चरितर आप जानते हैं, तो इसलिए यहां समय की बात नहीं है, आवस्था की भी बात नहीं है आप किस भाव से कितना कर रहे हैं इसकी बात है सारे हिसाब किदाव उसी पर है इसलिए यह विभाव करके दिखाना चाहते है कि कम से कम आप समझ ले कि इस प्रगार की हमारी स्थिदी है इसमें से सबसे किस स्थिदी में है इसलिया में उतने ही वो धूर लगड़ा है उतने ही हम उसमें लगाव कर लेगे तो मृदु, मध्य, अधिमात, प्रत्वाद, तदो भी विशेशा मृदु, मध्य, और अधिमात, इन तीन में भाग वो तिवरसंवेग में भी कर सकते हैं तब क्या होगा बोला, तदो भी विशेशा वो जो तिवरसंवेगा अनाम आसन्नतरह बोला वो आसन्न से भी और अधिक होगा मतलना आसन्नतरह, आसन्नतमः ये सब लगए ज़ादा सा ज़ादा निकट के हो जाएगा तो ये समाधि लाब के लिए दो प्रकार के आया असंप्रत ज्याद के लिए जो भवप्रत्य होगा विदेह प्रक्दिलेयों को होगा और जो अन्ययोगी साधक होंगे उनको इधरेश्राम के द्वारा स्रध्धा वीर्याधिक कहा गया और उसमें भी दो विभाजन करके आपको उसके स्थर समझने के लिए कहा अब यहा साधन के साथ और क्या क्या साधन को अपना सकते हैं जो महर्शी सूत्र रजना जब कर रहे थे उस समय वहां साधवों के बीच में जो प्रजरित था और जो स्याफ्तर सम्मद था और साधवों के लिए उपकारी है ऐसा जो साधनों को उन्होंने समझा कि समाधिक जाने के ल तो समझा वो साधनों को भी है, इधर जोड दिया गए। तो अभ्यास में ये सब मदद कार होगे, अभी जैसे स्रध्धा आदी कहा, स्रध्धा के लिए ये मदद कार होगे. तो यहां से लेके ईश्वर प्रनिधान और ईश्वर प्रनिधान में ईश्वर का लक्षन बोलेंगे फिर ईश्वर के संबंध में जग को बोलेंगे बात में प्राणायामादी के भी विगल्प करेंगे ऐसे धीरे धीरे इन साधनों को जिनको जो मुख्य रूप से समाधी के लिए मददकार होते हैं ऐसे साधनों को भी अपनाएं यहां कुछ वैख्याकार विगल्प से मानते हैं मतलब समाधी साधनों को जो पहले बताया अभ्यास वैराग्यादी क्योंगि अभी क्या क्या बताया अभ्यास वहराग्य और विदर्क, विचार, आनंद, अस्मिद, सम्रत्याद और उसमें तीवरसंवेगान, मासन्न, इत्यादी करके उसी के अंदर विभादन करके दिखाया तो बोलते हैं उससे यह अत्यंद भिन्न साधन ऐसा नहीं है क्योंगि केवल इश्वर प्रनिधाना, अदवा, प्रानाया, माधी केवल उससे यह विचार में स्तिती नहीं हो सकता तो यह विचार के लिए तो स्रधा वीर्यादी तो साथ में चाहिए ही आप कोई भी साधन करो, यह साधन तो वहां अपने आप वबस्तित होगा केवल जान के विजार करते रहेंगे तो उसको समधमा उपरदी से दिफ्ठा आधी नहीं होना चाहिए क्या जान में विजार करने के लिए तो यह सारे वहां उपस्तित होगे जो भक्ति में भक्ति करते हैं उनको समधमा उपरदी से दिफ्ठा नहीं चाहिए उनको भी चाहिए तो ये सब वहां उबस्थ होते हैं होने से ही आप कर सकता उसके बिना नहीं कर सकता इसलिए यद्यपी यहां विगल्प करके उन्होंने बोला वहां प्रयोग किया तो इसका अर्थ वो भी इसमें जोड़ा जा सकता है तो इसलिए आपी का प्रयोग किया भाषिकार ने आपी का प्रयोग किया और वो आपी वास्तों में चाह के अर्थ में मतलब वो भी होना चाहिए उसके साथ में वो भी रहेगा तो इसमें आपको जो अच्छा लगे क्योंकि सभी लोग एक मन के नहीं होते यह तो हमारे शास्त्र इसी के आदार पर चलता सक को ये की नुकसा ये की दवाई काम नहीं करता व्यक्ति का शरीर अलग-अलग होता है अलग-अलग शरीर के लिए अलग-अलग दवाई होती है और दवाईयों के मात्रा भी अलग-अलग होती है यह हमारे आयरवेद शास्त्र में यही विशेशता है। आयरवेद शास्त्र एक सामान रुप से दवाई का निदान कभी नहीं करता है। वो व्यक्ति को लेकर के बदलता है। क्योंकि व्यक्ति में उसके जो बाद, पित, कफ़, और उसके जो प्रगर्दी है, उसके शरीर के आगार है, इत्यादी को लेकर के बहुत कुछ फरक पड़ता है। ये की दवाई एक वेक्ति को काम करेगी दूसरे में काम नहीं करेगी ऐसा होता है सूष्प में विचार और ये आयरवेद के जो तत्व शास्त्र है वो भी ऐसे सांख्य से जुड़े हुए इसमें जो गुणत्रह का विभा करेंगे इनों ने भी सारे गुणत्रह के आधार प सांख्य के तेर्य को लेकर की ही करते तो ये जो भेद है साधकों में मन के भेद को लेकर के ये भेद को आपको आंगीगार करना ही पड़े तो इसलिए साधनों में भी विशेश साधन में कुछ विशेश परिवर्तन, विशेश साधक के लिए आवश्यक होता है ऐसा ही जो केवल एगाग्रदा का अभ्यास बिना कोई मदद से कर सकता है वो तो उत्तम अधिकारी है और कोई-कोई साधक ऐसा होता है अकेला बैट करके बहुत कुछ नहीं कर सकता उनको गुरु के सानिध्य चाहिए गुरु के सानिध्य में रहे करके ही वो शुरुवात का साधन कर सकता है ऐसे बहुत सारे साधक ऐसा होता है आप गोई अपने अनभो किया होगा, कोई गुरू के सानिध्य में रहा है, तो उनको अनभो होगा गुरू के सानिध्य में उनको कैसे होता है, विशेश होता है, गुरू के सानिध्य से बाहर जाने से तोड़ा बहुत इदर उदर मनमानी करने लगते हैं, इसलिए कुछ साध जब एक समाज में रह करके ही साधन कर सकते। क्योंकि उन्हेंगा भी ऐसा रहता है यह नियमों को पालन करने के लिए कई लोग करता हुआ दिखाई पड़ना चाहिए, तो वो करता है वो नहीं कर रहा है यह तो थीक है, वो कर रहा है तो ठीक है वो आईसा करना चाहिए आईसे सादगों को मेशा सादगों के समाज में संत के समाज में ही रहना चाहिए वो अकेला जाएगा तो उल्टा पुल्टा कर देगा, उल्टा पुल्टा क्या दूसरा जो कर रहे है वो ही करेगा हूँ, क्योंकि उसका आदत है इसा है, नहीं मैं आइसे मज़क नहीं बोला, सच्छा ही है, वो सादगों के समूख से बाहर जा के आप उसको देखिए, यदि कपड़ा पहले लगता है, वो भी ऐसे चलने फिरने लगता है, बात करने लगता है, खाने पीने लगता है, सब होता है, बात में देखने से पता चलेगा है कि सादू के साथ रहा ही नहीं, पूछने से पता चलता है, नहीं हम बहुत साल पहले रहे थे, वहां भी रहे थे, तो ये स्थर के साधाओं को बहुत खत्रा होता है, उनको हमेशा एक आइस समाज में सेक्यूर में रहना चाहिए, नहीं तो वो विचलित हो जाए गर रास्ते से बढ़क जाए, ये सब गुरु निर्ना ही करते हैं, गुरु दे करके उसका आदत दे करके निर्ने करते हैं, कैस स्थिधी में रहने वाले उनके शरण में, उनके आस्राइ में रहकर नहीं साधन कर सकता है, तो इस प्रकاعर सेreno बहुत है और कोई होता है एक आअंद में साधन कर सकता, इसा भी होता है, उनको कोई समाज नहीं चाहिए, ए गांत में रहेंगे तो उनका साधन होता, ऐसे किन्दु किसी भी प्रकार का साधग हो उनके लिए साधन का निश्चय यह करके आप नहीं कर सकते यह साधन इन इन सब के लिए ऐसा नहीं हो सकते इनके मन को ठीक समझे गरके वो भेद करना पड़ता है इसलिए ये वाईकल्पिक साधनों को भी साथ में बता दे रहे हैं कि इनको भी अपनाते हुए मतलब जो पूर्व साधना आप कर रहे हैं उसके साथ इनको भी अपने-पने शमदा के अनसार अपने अधिगारिदा के अनुसार मन के अनुसार जोड़िये तब आपको उसमें मादत लिए तो ये है तो ये पूरा पाद उत्तम अधिगारी के लिए है किंदध उत्तम अधिगारियों में भी इस प्रगार का भेद मानना चाहिए जैसे अभी थीवरसंवेग में ही अलग-अलग भेद गर दिया, इसी प्रगार है तो ये पाद उत्तमादिगारी के लिए, किन्द उत्तमादिगारियों में भी ऐसे मनवाले होते हैं, इसको लेकर के आगे सूत्र परोड़त होता है, इश्वरप्रनिधानाद वा, इश्वरप्रनिधानाद वा, सूत्र स्पष्ट है, प्रनिधान का यहां अर्थ भक्ति विशेश, जिसको भगवान ने अनन्यास चिंद यंदो माम ये जना पर्युबा सदे, ऐसा कहा, उस प्रकार की भक्ति विशेश को यहां प्रनिधान शब्द से कहते हैं, संपूर्ण समर्पन, यही यहां प्रनिधान शब्दकार था, यह प्रनिधान शब्द आगे भी आएगे, तो जहां भी प्रनिधान शब्द आएगा, तो उसको ऐसा समझना है, इस प्रकार के पूर्ण समर्पन करें, तो इश्वरप्रनिधानाद वा, इश्वरप्रनिधान, इश्वर इश्वर समर्पन को भी इसके साथ जोड़ना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होगा, स्रध्धा में बल मिलेगा। इश्वर समर्पन कर दिया, जो कुछ मैं कर रहा हूँ, वो इश्वर की सहायदा से कर रहा हूँ आज मैं इधर बैठा हूँ, इश्वर की सहायदा से बैठा हूँ मेरा सारा काम इश्वर की सहायदा से हो रहा है, ऐसा जब भाव आएगा तो आपको वो भक्ति विशेश होगा, वो भक्ति विशेश स्रध्धा को द्रड़ करेगा, स्रध्धा को हिलने नहीं देगा, क्योंकि आप बोलेंगे यह नहीं होगा, तो ईश्वर के अलग क्या हो रहा है, तो ईश्वर से अलग हो रहा है करके जैसा जैसा आप सोचते हैं तब ही आप मनमानी करने लगते ईश्वर से ही सब हो रहा है यदि आप सोचेंगे तो आप मनमानी करने से बच जाएंगे ये एक मान सिकता है जब मनमानी करते समय हम यह नहीं सोचते हैं, हमारे गुरु ने यह कहा था, गीदा में यह कहा है, और गुरान में यह कहा है, तो कहता है, ठीक है, गुरी जी भी ऐसे कभी बोलते थे, इसमें थोड़ा बहुत कमजोर करके, डिगरी को कम करके, उसके जो प्रशर को कम करके ही आ आप देख लेना अपने आप स्टाड़ी कर ले ठीक है स्वावजी बोलते रहते हैं कि इसका मतलब कमजोर हो गया और एक बार आपने गुरुवजन को शास्त्रवजन को इस तरपे डाल दिया इस कोटी में डाल दिया तो समझ लो आपका विश्वास में और स्रध्धा में कमी प्रदीदिन आते रहेगी क्योंकि ये भी एक मान सकता है एक बार आपने ठीक है गुरुजी ने बोला ठीक है इतना आप बोल दिया समझ लो गुरुजी ने बोला ठीक है इसका मतलब ठीक भी भी नहीं है तो ठीक भी नहीं है वाले उसी है ना जो ठीक भी नहीं है करके जितना आमशी में आप सोच रहे हैं उतने आमशी में आपको मन मानी करने के सवंद्रदा मिल रही है तब मन करता यह करो यह करो यह करने नहीं हो जाए अरे बात में विजार कर लेंगे बात में दो पहुंच गया तो फिर आपका साधन में डिला होने के लिए कोई और कारे नहीं चाहिए वो धीरे धीरे ही होता रहेगा पता ही नहीं चलेगा कि हमारे स्रद्ध कैसी तूटती जा रही है तो इसलिए मैंने कहा गुरु वचनों का और शास्त्र पर किसी भी प्रकार का मजाग करना उसमें किसी भी प्रकार का अप्छेप लगाना और हमारे अंदर जो द्रड़ बैठी हुई है उस विचार को कभी भी उसके साथ कॉम्प्रमेश करना ये सादर के लिए बाद में खतरना को सकते क्योंकि मन है मन हमेंसे आपके समझान के अनुसार काम नहीं करेगा आपने जो अभ्यास बनाया उसके अनुसार भी हो काम करता है अभी अभी हमने देखा दो-चार बार आपने ऐसा सोच लिया कि गुरु कहा दिया ठीक है फिर भी हमको यह करना चाहिए ऐसा सोच लिया तो यह एक ऐसे विचार बन जाएगी मन ऐसा छिद्र छोड़ देगा वह तो वह छिद्र से आप बढ़ते रहे रहे और छिद्र का ग्याब बढ़ते जाएग फिर उसको दुबारा लाने के लिए बहुत मुश्किल होता है जो गुरु लोग इसको समझते हैं वो क्या करते हैं शिश्यों पर आघाद करते हैं शिश्यों का ऐसे जमरदस्ती आघाद कर देंगे कि उसका पूरा मन तूट जाए उसका पूरा जो है सिस्टम ही खराब हो उसको पूरा या तो आस्रम से बाहर कर देंगे या तो तो आइसा कोई कुछ न कुछ ऐसा कर देंगे उसके क्या होगा या तो उसका पूरा तो होकर के वो दुबारा साधन शुड़ू करेगा या तो फिर वो सब छोड़ करके दुबारे उस तिदी में पहुंचाए तो यह आघाद का में शब्ध इसलिए प्रयोग किया एक प्रकार का हिट होता है, एक प्रकार के जो है धबाब होता है इदबाब करने से यह आप टीक होगा उसके भीन ठीक नहीं होता क्योंकि वो मुड़ गया था तो लात टूट गया था उसको सीधा करने के लिए जड़का की आवसेता हूँता है आएसे ऐसे मलम लगाते रहेंगे तो नहीं वह होगा जड़का के जगा जड़का ही चाहिए इसलिए आईसा जड़का देता अगार करता है तब वो दुबारा आएगा कभी-कभी वो तो जिसका प्रारध में अच्छा होता है तब उसको जड़का मिलेगा नए तो जड़का भी नहीं मिलता है वो जिन्दगी भर उसको फिर वाई सही रहना परता है इसलिए ये इश्वर प्रनिधान बहुत मुख्या साधने सब उसको जानते हैं इसलिए हम ज़्यादा इसके बारनेμिन नहीं कहेंगे गीध आधिषास्त्र भक्तिषास्त्र जो अध्यैन किया है उसको जानते हैं इसका इतना ही भाष्य में कह रहे हैं कि ये जो इश्वर के भक्ति करेंगे तो क्या हो जाएगा इश्वर सब प्रदिबंदों को हटा दी आगे इसका फल बता है तदप प्रत्यक्चेदना अधिकमों अंदराया भावस्च एक सूत्राएगा तो इस्वर प्रत्यक्चेदना का अधिकम होगा अंदराया आत्मा का ज्यान होता है उसके लिए सगायक होगा और अंदर आया अभावस्त सारे आपके मार्द में आने वाले जो विग्ण है उनको हटा देंगे उसको हटाने में आपको मदद मिले यह सूत्रा आएगा आगे कुन्निष्वा सूत्रा है यह 29 माँ आपका है इस्वर कोई नाम नहीं लिया आजानक कहां से आगा है इस्वर को अलग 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 लकषण कर देते गोंकि इस्वर को आलग अलग अलग लक्षण दिया अब वेदान्द शास्त्र इश्वर का कुछ और लक्षन देता है भक्ति शास्त्र और कुछ बोलता है और पुरानाजी और कुछ बोलता है बहुत कुछ है तो पूछते हैं आपका क्या लक्षन है इश्वर का अभी क्या है इनको आपने मूल सिधान्द को बनाए रखते हुए ईश्वर को भी बीच में लाना तो मारशी जी ने आपने बहुत धायर्य पूर्वक ईश्वर को बीच में लाया क्वंग उनुने देखा इसार के बहुत उबयोगिदा है इसार पणिधान के बहुत उबयोगिदा है साधन इसलिए उनुने उसको यहाँ रखना ठीक समझा यदेभी मूल सांगे सिद्धाइन्द में कुछ अमशिमें यह मिलेगा ने क्योंकि मूल सांगे सिधानद में दो ही है प्रकृदी और पुरुषिन उससे अध्रिक कोई सत्ता नहीं मानते तो अभी इसलिए यह क्या है पुरुष कोड़ी में रखते पुरुष में ऐसा एक पुरुष का रतिया यहां चैदन्य है तो जड़ चैदन्य दो ही है तो एक चैद नाम्षि और नित्य सरवत्न्ह रहने वाला चैदनाम्षि किंतो करता क्या है जो साधक इनके प्रनिधान में आता है उनके मार्व में वो अंदरायों का अभाव करता। कि उनको संपरक्षण देता रहता। यह संपरक्षण देना इस incredibly विशेष हुरका करता है। इतना ही पूरा योके उस्त्र में इश्वर का करता है, वाकि कुछ करता है, वाकियों एवर कुछ नहीं, क्योंकि बाकियों करते करती apoyo, और चेधन तो कुछ करता हैं यह कheval है, यह जो विशेष चेधन है, इमका तो अंदराय अभाव करना यह कार्य है, इसके लिए इस्वर का लक्षन देते हैं पुरुष शब्द से आत्मी नहीं लेना है पुरुष मतलन चेतन चेतन तत्व का एक विशेष प्रागट्य इस्वर तत्व है तो पुरुष विशेष हमने चेतन विशेष हा तो जितने भी प्राणी है सब में चेतन है किन्द इनके चेतन में कुछ विशेष दा है इनके चे कहेंगे सर्वत नदा बीज के बारे तो क्या है कैसा होता है ये चेदन विशेश पुरुष तो बोलते हैं क्लेश अपरामृष्ट ये लिखा है क्लेश कर्म विपाग आशय अपरामृष्ट अपरामृष्ट कारता अस्प्रिष्ट जिसका कोई संबंध नहीं है असंबंधित बिल्कुल आलक है तो क्लेश के साथ इस चेदन विशेश का संबंध कभी नहीं होता अब इद्यास्मिधारागत देशा अबनिवेस जो क्लेश है पंचक्लेश है आगे बताएंगे तो इसमें इस इन क्लेशों के साथ इस चेदन विशेश का कभी कोई संबंद नहीं होता मतलब ये कभी बध्धा वस्ता में नहीं आता है ये चेदन विशेश पुरुष जाईश्वर और इसी प्रकार कर्म अपराम रिष्ट है कर्म के साथ भी इनका कोई संबंद नहीं है पुण्या लिए शब्द से कहेंगी, तो ये कर्मों के साथ भी कभी इश्वर का कोई सम्द noi होता है, मतलत ये कर्म करते भी नहीं है, इनको कर्म भल बहते भी नहीं है, ऐसा चेतन विशेष, धुसरी स्विपागा अपरामिर्ष्ट हा विपाग का अर्त होता है फल, विपाग शब्द प्रयोग करेंगे ये भी बार-बार आएगा आगे विपाग मनें विशेश रूप से पक गया उसको विपाग कहते है फल जो होता है विशेश रूप से पकने का होता है पकना तो और भी चीसमें का होता है कि फल का पकना कुछ विशेश होता है इसलिए विशेश रू के गेदी के संबंद में बोलते समय वहां मालूब होगा देखो सभी हम कर्म करते हैं कर्म करने पर उसका फल होता है फल सब्द का प्रयोकम कर देते हैं कि कर्म करते ही उसका फल नहीं होता है कर्म करने के बाद बहुत समय के बाद उसका फल परिणाम होता है जैसा पेड आपने लगाया पेड लगाना तो कर्म हो गया उसका फल आएगा वीससार बाद तो फल पकने का प्रोस्स अभी हो गया है इसलिए हम फल कह देते हैं क्योंकि पेड़ लगाने से ही शुरू हो गया, क्या हो गया, फल तायार रोना शुरू हो गया ना, यह पकने का मतलब यह है, इसलिए उन्होंने विपाग कहा, विशेश रूप से पकना, जो अभी जन्म में आप आया है, वो कुछ कर्मों को लेकर के आया है, कर्मों का फल को ठीक है, यह कर्म भल कैसे हैं, कि पहले जन्मांतरों से पहले आपने किया था, जितने कर्म किया था, उन कर्मों में बहुत सारे कर्म अभी विशेश रूप से तयार होगे, तो जितने विशेश रूप से कर्म तयार होगे हैं, उन कर्मों को इखटा करके देखने पर दिखत यह मनश्य शरीर के लिए वयुकत है तो आपको मनश्य शरीर मिल जाता है तो विशेश रूप से पकने से होता है इसलिए विपाग सब्द कारता है जादी आयूर भोगहा यह सूत्र आ गया है जन्म और जन्म प्राप्ति में आयू जितना काल तक रहे ना जन्म आयू और भोगह यह विपाग कर्म का विपाग मतलब विशेश रूप से तयार हो गया अभी आपने पेड़ लगाया पेड़ बढ़ते बढ़ते फल हो गया किन्तु पेड़ लगाते समय ही आप कह सकते हैं कार्म किया तो फल होगा तो पेड़ लगाते समय फल होगा किन्तु फल प्राप्ति के लिए उसके विशेश पकना होगा विशेश पकना तो काला अंदर में कभी भी हो सकता जैसा विशेश पकना हो गया तो क्या करेंगे आप विशेश पकना हो गया तो क्या करेंगे खाएं किंदू लगाते समय भी हम कहते हैं फल हो गया किंदू फल नहीं हुआ वो विशेश रूप से पका नहीं है फल का पकने की क्रिया जारी है इसलिए यहां जाती आयूर भोग को फल कहेंगे विभाग कहेंगे वो विभाग जो होता है जाती आयूर भोग उससे भी ईश्वर का आपर आम रिष्टत तो रहता है, तीनों काल में उसके साथ उनका संबंध नहीं रहता है, और है आश्य, आश्य के बारे में कल कहेंगे, क्योंकि आश्य में कुछ विशेश बातें बताने के है, आश्य का नाम करमाशे है और इस करमाशे को ही वासना भी कहते हैं, इसलिए हम के बारे में कुछ विशेश बतारा चाहेंगे इसमें, तो वासना और समस्कार और वो कैसे करमाशे बनता है, और समस्कार और विचार और वासना के जो स्तिदी है, इसको समझेगे Aum शानि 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 शानि